नमस्कार, सरकारी समाचार डॉट इन के Current Affairs के नवंबर माह के प्रथम क्लास में आपका स्वागत है। आज हम कुछ महत्वपूर्ण समसामयिकी विषयों के बारे में चर्चा करेंगे जो आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण एवं उपयोगी हैं। सबसे पहले हम जानेंगे फीफा विश्व कप 2022 के बारे में। फीफा विश्व कप 2022 फुटबॉल का सबसे बड़ा टूर्नामेंट है। कतर की मेज़बानी में फीफा विश्व कप 2022 का आरंभ हो चुका है। जब हम फीफा विश्व कप 2022 के आयोजक देश कतर के बारे में जानते हैं तो ये भी जानना महत्वपूर्ण हो जाता है कि कतर की भौगोलिक स्थिति क्या है। कभी-कभी परीक्षाओं में फीफा विश्व कप या कोई बड़े आयोजन के बारे में सीधे-सीधे प्रश्न ना पूछकर उस स्थान विशेष जहां पर उस विशेष इवेंट का आयोजन हो रहा होता है उसके बारे में भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हमें जानना चाहिए कि कतर की राजधानी दोहा है और इसकी करेंसी जो है वो कतर रियाल है। कतर अरब क्षेत्र में एक छोटा सा देश है। इस देश की स्थलीय सीमा सऊदी अरेबिया से लगती है और ये तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। इसका दूसरा पड़ोसी देश बहरीन है और तीसरा यूनाइटेड अरब अमीरात। कतर के पास पर्सियन गल्फ है, गल्फ ऑफ बहरीन है। तो कभी भी किसी परीक्षा में ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि पर्सियन गल्फ कहाँ पर है या गल्फ ऑफ बहरीन कहाँ पर है, तो हमें इस बात का भी ध्यान रखना होता है। अब आते हैं, वापस आते हैं फीफा विश्व कप 2022 पर। इस विश्व कप का उद्घाटन अल-खोर के अल बरात स्टेडियम में किया गया। इसका शुभंकर जो है लईब है। लईब एक अरबी शब्द है जिसका अर्थ होता है विशेष गुण और क्षमता वाला खिलाड़ी। होस्टिंग कंट्री कतर है, जैसा कि हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं, और ये 20 नवंबर से 18 दिसंबर के मध्य खेला जाएगा। इसमें कुल 32 टीमें भाग ले रही हैं और इसका ऑफिशियल मैच बॉल जो है अल रिहला है। तो कभी भी ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि कतर में जो विश्व कप 2022 हुआ था फुटबॉल का, उसका शुभंकर क्या था? तो उसका शुभंकर लईब था, लईब है और ऑफिशियल मैच बॉल अल रिहला है। इससे पहले फीफा विजेता फ्रांस था, एक और महत्वपूर्ण तथ्य जो याद रखना चाहिए, परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है कि यह अरब क्षेत्र में आयोजित होने वाला पहला विश्व कप है। और एशिया की दृष्टि से देखें तो 2002 में हुए दक्षिण कोरिया और जापान की संयुक्त अगुवाई में फीफा विश्व कप को छोड़कर ये दूसरा टूर्नामेंट है जो एशिया में हो रहा है। यानी कि अभी तक एशिया में सिर्फ दो फीफा विश्व कप हुए हैं, पहला 2002 में और दूसरा उसके ठीक 20 साल बाद 2022 में। International film festival of India Goa की राजधानी पणजी में शुरू हुआ है। यह 20 से लेकर 28 November 2022 के बीच आयोजित किया जाएगा। इस महोत्सव की स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी और वर्तमान में यह प्रतिवर्ष मनाया जाता है। अभी तक Indian film personality of the year का पुरस्कार अभिनेता चिरंजीवी को मिला है और Satyajit Ray life time achievement award Carlos Saura Spain को दिया गया है। इंडिया के पहले एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क को लागू किया है तमिलनाडु ने। तमिलनाडु ने अपने वन विभाग के साथ राज्य में हाथियों की मौतों की का रिकॉर्ड रखने के लिए, उनकी निगरानी करने के लिए एक पारदर्शी और विस्तृत प्रक्रिया शुरू की है। इस एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क के माध्यम से राज्य में किसी भी हाथी की मृत्यु होने पर उसके मृत्यु के कारणों और स्थान की निगरानी की जाएगी और उसका रिकॉर्ड रखा जाएगा। नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक खेल 2022 का आयोजन शिलांग मेघालय में किया गया है। अब इसमें नॉर्थ ईस्ट को ध्यान रखना है, सेवन सिस्टर राज्य हैं वहाँ पर और ओलंपिक खेल। North East Olympic Games 2.0 an expression of solidarity खेलों का आयोजन शिलांग मेघालय में किया जा रहा है। इससे दो तीन तरीके के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ये जो नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक खेल 2022 हैं, ये दूसरे हैं, इसको नाम दिया गया है नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक गेम्स 2.0 और इसकी थीम है एन एक्सप्रेशन ऑफ सॉलिडेरिटी। तो आपको ध्यान रखना है कि ये शिलांग मेघालय में खेले जा रहे हैं। ये दूसरे नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक गेम्स हैं और इसकी थीम है एन एक्सप्रेशन ऑफ सॉलिडेरिटी। भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व कप्तान बाबू मणि का निधन हो गया है। बाबू मणि ने उन्नीस सौ चौरासी के नेहरू कप के दौरान कोलकाता में अर्जेंटीना के खिलाफ भारत के लिए पदार्पण किया था और देश के लिए 55 मैच खेले। बाबू मणि उस भारतीय टीम के सदस्य भी थे भी थे जिसने उन्नीस सौ पचासी और सत्तासी में दक्षिण एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीते थे।
जलवायु परिवर्तन पर United Nations climate change conference, जिसे conference of parties of the U N F triple C COP twenty seven भी कहा जाता है, इसका आयोजन शर्म अल शेख इस जो कि इजिप्ट में है, मिस्र में है, वहाँ किया गया है। ये कोप ट्वेंटी सेवन हमेशा चर्चा में रहता है और अक्सर इससे प्रश्न भी पूछे जाते हैं, तो इसे हम लोगों को गंभीरता से देखना चाहिए। सीधा सीधा तो प्रश्न पूछ लिया जाता है कोप ट्वेंटी सेवन का संबंध किससे है, तो इसका संबंध क्लाइमेट चेंज से, चेंज से है, जलवायु परिवर्तन से है। दूसरा, ये कहाँ हुआ, तो शर्म अल शेख इजिप्ट में हुआ है 2022 में। और इस कोप 27 जो इजिप्ट में हुआ है, इसमें एक सबसे महत्वपूर्ण जो बात निकल के आई है कि अभी तक जो विकसित देश थे, जो सबसे ज़्यादा का, कार्बन प्रदूषण पैदा करते थे, उन देशों के मध्य सहमति बनी है कि विकसित देशों के कार्बन प्रदूषण के कारण जो मौसम संबंधी परिस्थितियां प्रभाव, परिस्थितियों से प्रभावित हुए अल्पविकसित देश हैं, उनको मुआवजा देने के लिए एक फंड तैयार किया जाएगा और उनको उसके लिए कंपनसेट किया जाएगा। तो ये बिंदु महत्वपूर्ण है, इसे हम लोगों को आगामी परीक्षा की दृष्टि से ध्यान रखना है। शरथ अंचता कमल अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ के एथलीट कमीशन में चुने जाने वाले पहले भारतीय बने हैं, ये प्रश्न पूछा जा सकता है। शरथ अंचता कमल एक भारतीय पेशेवर टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। वह 10 बार सीनियर नेशनल चैंपियन बनने वाले पहले भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। तो शरथ अंचिता कमल के बारे में पहला प्रश्न यही पूछा जा सकता है कि शरथ अंचिता कमल का संबंध किस खेल से है, तो टेबल टेनिस से है। वो किस महासंघ के एथलीट कमीशन में चुने वाले पहले भारतीय बने हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ में। इन ये कहाँ से संबंधित हैं, तो शरथ अंचिता कमल जो हैं तमिलनाडु से संबंधित हैं। इनका चेन्नई में इनका जन्म हुआ था। इनको 2019 में पद्मश्री और 2022 में खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था। एक प्रश्न और भी बन सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ का मुख्यालय कहाँ है, तो ध्यान रखना है कि लुसाने स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।